इसलिए उसे माराथान सीरीज कहा गया है इस हैंसट की बेटरी भी काफी बड़ी है और बाकी फीचर्स भी हम दिसकस करते है इस रिव्यू में व्यूवर्स हम लोग ने क्यू मोबाइल नॉयर M96 को किया है अन्बॉक्स और अन्बॉक्स करनी के बाद सबसे पहले जो हमारे पस स्मार्टफॉन आया है आप उसे देख सकते हैं थोड़ा सा हेवी स्मार्टफॉन है वेट में ठोड़ा ज्यादा है अधिजन दिस स्मार्टफॉन हमारे पास वन एमपर कर ट्रेवल चारजर है एक टेटा केबल जिससे आप अपने हैंड्स रिट को चार्ज करेंगे और डेटा ट्रांस्वर भी करेंगे लावस बट नॉट दलीस है माई पस क्यूमोबाइल की यूजूल हैंड्स फ्री हैं क्यूमोबाइल नॉयर एम 96 एक माराथान सीरी का हैंड्सेट इसकी शेप काफी इंप्रेसिफ है और शाइनी बॉड़ी है इस हैंड्सेट की और इसका एक ड्रॉबाइक यह है कि मुझे रिव्यू करते वे बहुत इशू हुआ क्यूंकि मैं जिदर हाथ लगाती थी फिंगर प्रिंट्स आ रहे होते थे मेरे आप देख सकते हैं अभी भी बहुत साफ करने के बाद भी इस हैंड्सेट में बहुत जल्दी आ रहे हैं फिंगर्प्रिंट वो जो स्क्राच है या फिर जो भी आप कहरे है इस नॉट मतब आपका साफ नहीं लगता आपको बारबार इस हैंड्सेट को साफ करना पड़ता है मैं जब से यूज करही हूं जो है it's 225 dpi तो आपको इसके डिस्प्ले से भी अंदाजा हो रहा होगा other than this, इस handset में जो प्रोसेसर है, it's 1.2 quad-core प्रोसेसर, Mediatek का चिपसेट है और हम ऐसा करते हैं आपको एक highway, rider जो game है वो खेल के दिखा देती है, handset में, तोड़ा सा time consume लेगा ये, क्योंकि जो game है वो थोड़ी सी heavy app है, और खुलने में और ये open होने में थोड़ा time लेती है, and secondly, अगर आप इस handset की RAM की बात करें, it's 1GB RAM, तो 1GB RAM and 1.2 GHz quad-core प्रोसेसर के साथ आईगा सिए game थोड़ा time लेगी open होने में, और जब तक ये open होती है, मैं आपको इसकी बाकी चीज़े बता देती हूँ, इस handset की जो internal storage है, it is 8GB internal storage, और ये के expandable है, it's a 3G handset, और क्योंकि ये marathon series का handset है, तो इसकी जो battery है, वो बहुत बड़ी है, it's 4000 mAh battery, और जनाब आगी है हमारी game, let's जल्दी करते हैं, जी हम इसे खेलने के कोशिश, इस में ट्राशबस आऑचा स्जेश, आईए ये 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 खेलो isn't het, बड़ी है, तोutto ऐे लिएाँ आएएगा है, विलामों सेटी तो इसी आपको डिवाइस details दिखा देते हैं जी अब यहां से देख सकते हैं इसमें जो OS यूज़ हुआ है इस Android KitKat 4.4.2 जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसका जो resolution है इस 854 x 480, DPI इसका 225 है और इसमें जो graphic driver यूज़ हुआ है that is Mali 400 MP memory is handset की 1 GB RAM and 8 GB of internal storage अब इसे expand कर सकते हैं up to 32 GB handset में जो camera है it's 5 megapixel rear cam आप इसे यहां से देख सकते हैं with a flashlight और जो इसका हमारा front cam है it's a smart front cam जिसका मतलब यह है कि एक VGA front cam है हम आपको इसके different pictures दिखा देते हैं जी यह इसके VGA front cam के picture है और इसकी details में आपको यहां से दिखा सकते हैं और इसकी जादा detail आपको चाहिए तो आप हमारे written reviews पर जा सकते हैं you'll get more details there other than this हम यह दिखाते हैं आपको यह इसके 5 megapixel front cam के picture है इस picture की भी आपको जितनी भी details है अगर आपको original picture भी चाहिए तो आपको हमारे written reviews पर यह picture मिल जाएगी you can get that picture from there और आपको इसकी details देख सकते हैं अगर कोई ऐसा question है जो भी तक हमने answer नहीं किया या फिर आपकी कोई भी ऐसा question है जो आपको इस review में नहीं मिला what you can do is you can write us email या आप comment में भी हमें अपना question लिख के भीज सकते हैं हमारी जो technical team है they'll get back to you with your reply and for more reviews keep visiting our website don't forget to follow us on facebook and twitter Allah Hafiz